नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं जीटीएल इंफ्रा स्टॉक के बारे में। सो गाइस, इस स्टॉक पे अगर चर्चा की जाए तो जीटीएल इंफ्रा में दोस्तों गिरावट जो है वो आज फिर से देखने को नजर आई है। करेक्शन पे करेक्शन इस स्टॉक पे देखने को मिल रहा है। आखिरकार दोस्तों इस स्टॉक पे तेज़ी कब बनने वाली है उस चीज़ पर भी विदन प्रूफ डेटा रीड करने वाले हैं। और साथ ही साथ दोस्तों कंपनी का जो डेटाबेस है क्वार्टर टू के रिजल्ट्स तक कब कितना पॉजिटिव जा सकता है। सबसे पहले प्राइस पर अगर हम चर्चा करें तो दो रुपये सत्ताईस पैसे पे आज का सेशन क्लोज हुआ है। इंट्राडे की जो हाई प्राइस रही है वो दो रुपये इकतीस पैसे, यानी कि ऑल ओवर मार्केट में जो डिफरेंस रहा है वो गिरावट पे ज़्यादा रहा है। मार्केट में जो सेलिंग ऑर्डर है वो काफ़ी बड़ी नज़र आई है, क्योंकि करेक्शन अगर इस स्टॉक का पाँच दिन का देखे, लास्ट एक महीने का देखे या छः महीने का देखे तो उसमें अंतर बहुत बड़ा देखने को नजर आएगा, क्योंकि छः महीने में एक अच्छा पॉजिटिव रिटर्न देखने को मिलेगा और पॉजिटिव रिटर्न के साथ एक ऑपरेटर्स का गेम भी अच्छा खासा नजर आया था, क्योंकि टॉप प्राइस चार रुपये तैंतीस पैसे इस स्टॉक की पाँच जुलाई को जो ऐड हुई थी, तो उसके बाद इस स्टॉक पे कंटिन्यूसली हमें गिरावट ही देखने को नजर आई है, क्योंकि लास्ट वन ईयर के अंदर कंपनी का 127% का रिटर्न रहने वाला है। पिछले पाँच सालों के अंदर चार सौ चार प्रतिशत का और मैक्सिमम टाइम पे गिरावट रहने वाली है। मैक्सिमम टाइम को छोड़कर अगर हम पाँच साल का डेटा भी अगर रीड करते हैं तो ये चीज़ तो क्लियर हो जाती है कि इस स्टॉक पे ऑपरेटर्स का जो गेम कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा बना है, क्योंकि अभी मेन चीज़ ये देखने को मिल रही है कि कंपनी के ऊपर जो कर्ज का दबाव है वो काफ़ी बड़ा है। साथ ही साथ कंपनी के ऊपर दोस्तों सीबीआई के द्वारा दो केस भी रजिस्टर्ड हैं जो फ्रॉड के मामले में रहने वाले हैं। लास्ट टाइम कंपनी ने दोस्तों कर्ज को लेकर भी डिस्क्लोजर जारी किया था कि कंपनी के कर्ज, कंपनी के ऊपर जो कर्ज है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है और आरबीआई को कर्ज रिस्ट्रक्चर करने की आवश्यकता नजर आ रही है। इससे इस कंपनी ने कुछ नोटिफिकेशन जारी किए थे। पर अभी के टाइम अगर बात की जाए इस कंपनी के डेटाबेस के ऊपर तो एक चीज़ क्लियर हो रही कि मार्केट में इस कंपनी से निवेशक खुश नहीं है, क्योंकि अभी के टाइम सेलिंग ऑर्डर फिर से नज़र आ रही है। कारोबार की अगर हम बात करें तो काउंटर पर जो कारोबार रहने वाला है वो भी काफ़ी बड़ी क्वांटिटी पे नजर आए, साढ़े तीन करोड़ के आसपास रहने वाला है, जिसमें से लगभग उनसठ पॉइंट अड़तीस प्रतिशत की डिलीवरी निवेशकों ने होल्ड की है। अब इस स्टॉक में मेन लोसा कहाँ पे देखने को मिल रहा है कि पिछले आठ जो रिजल्ट्स निकल के आए हैं उसमें कंपनी का लॉस मेकिंग का डेटा निकल के आया है। साथ ही साथ प्री ओपन मार्केट पे भी दोस्तों निवेशक खुश नहीं है, यहाँ पे सेलिंग ऑर्डर फिर से लग चुकी है। अठहत्तर लाख जो शेयर है वो फिर से सेलिंग पे लग चुके हैं, साढ़े बावन लाख जो शेयर है वो बाइंग पे रहने वाले हैं, यानी कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट डेढ़ गुना जो शेयर है वो ज़्यादा दोस्तों अभी के टाइम सेलिंग पे नज़र आने वाले हैं। अब यहाँ पे जो देखने को मिल रहा है कि भारतीय बाज़ारों पर भी नॉर्मल गिरावट रहने वाली है।
अब आखिरकार इस स्टॉक में अभी गिरावट तो देखने को मिल रही है, पर तेज़ी कहाँ नजर आएगी, उस चीज़ को जानने से पहले मैं आप लोग को बता दूं, चैनल पे नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। अब सबसे मेन चीज़ और टॉपिक जो यहाँ पे निकल के आ रहा है कि दोस्तों इस स्टॉक का आरएसआई इंडिकेटर अगर हम वॉच करते हैं तो एक चीज़ क्लियर होती है कि अभी कंपनी लगातार गिरावट की तरफ तेज़ी से बढ़ी है और आरएसआई इंडिकेटर जब तक दोस्तों लगभग बत्तीस से तीस अंकों के आसपास क्रॉस नहीं हो जाता तब तक दोस्तों इस स्टॉक पे वही गिरावट कंटिन्यूसली नजर आने वाली है और उस गिरावट दोस्तों तीस से बत्तीस अंकों तक नहीं आएगी तब तक दोस्तों इस स्टॉक में तेज़ी का जो माहौल है वो भी अच्छा खासा क्रिएट नहीं होगा। पर दोस्तों तेज़ी का माहौल दोस्तों एक्चुअल मार्केट में की वजह से नहीं होने वाला, वो ऑपरेटर्स के गेम की वजह से होने वाला है। उसमें रीज़न ये एक देखने को नजर आएगा कि ऑपरेटर्स को ऑलरेडी ये पता चल जाएगा कि मार्केट में आरएसआई इंडिकेटर जो है कहाँ पे कारोबार कर रहा है। आरएसआई इंडिकेटर एक चीज़ भी क्लियर कर देता है कि मार्केट में कितनी ज़्यादा सेलिंग क्वांटिटी अभी बनी हुई है और कितनी बाइंग, क्योंकि जहाँ तक दोस्तों मार्केट में अगर आरएसआई इंडिकेटर स्टॉप पे अगर कारोबार करता है और बोर्ड जोन के आसपास कारोबार करता है तो ये चीज़ क्लियर हो जाती है कि मार्केट में लिमिट से अधिक अभी के टाइम बाइंग ऑर्डर हो चुके तो सेल कर सकते हैं। अब यहाँ पे ओवरबोट जोन पे एक चीज़ उसका विपरीत होता है कि मार्केट में लिमिट से अधिक सेल हो चुका है तो बाई करने का अच्छा खासा चांस आ चुका है और इसी की वजह से मार्केट में एक अच्छा खासा जो ऑपरेटर्स का गेम बनाया जाता है। अब उसके बाद देखने को मिल रहा है कि जी कुछ अभी के टाइम टेलीकॉम सेक्टर पर कुछ अपडेट निकल के आ रही है कि आज के फैसले कल को प्रभावित कर सकते हैं जीएसएमए के मेड से ग्रेनेडी। तो अभी के टाइम फाइव जी के विस्तार के लिए सिक्स गीगाहर्ट्ज़ बैंड में स्पेक्ट्रम तथा नियामक ढांचे के तहत over the top OTT company की मांग कर रही है, जिसमें से कहीं ना कहीं आगे चलकर दोस्तों इस चीज़ का जो असर है वो आने वाले भविष्य पर पड़ सकता है। ये कुछ एक्सपर्ट के मुताबिक राय देखने को मिल रही है, क्योंकि यहाँ पे जो देखने को मिल रहा है कि आप भी भारत जो फैसले लेगा उसका असर भविष्य पर पड़ने वाला। उन्होंने कहा कि अगले पचास से लेकर तीस सालों तक दोस्तों दुनिया पर जो असर पड़ने वाला है वो काफ़ी गहरा होगा, क्योंकि जीएसएमए की अगुवाई में दूरसंचार कंपनियां फाइव जी के विस्तार के लिए सिक्स गीगाहर्ट्ज़ बैंड में स्पेक्ट्रम और नियामक ढांचे के तहत over the top OTT players की मांग कर रही है। और इन्होंने कहा कि दोस्तों बाधाओं से निपटने के लिए हमें औद्योगिक संगठनों को मिलकर काम करने के लिए आज रणनीतिक फैसले लेने की आवश्यकता है, क्योंकि कहीं ना कहीं कंपनियां जो अभी कर्ज में भी डूबी हुई है, साथ ही साथ कहीं ना कहीं इस GTL infra जैसी कंपनियों का जो भविष्य है, जो निवेशकों का जो पैसा लेके बैठी हुई है, तो वो कहीं ना कहीं खतरे में जो चल रहा है, तो निवेशकों का पैसा बर्बाद होने की जो समस्या है वो ज़्यादा नज़र आ रही है। और इसी के बदौलत कहीं ना कहीं GTL infra को दोस्तों लंबे वक्त से कर्ज की वजह से जो प्रोजेक्ट नहीं मिल रहे, तो कंपनी का भविष्य खतरे में नजर आ सकता है। फिलहाल उम्मीद करूंगा जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई video को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, एनालिसिस करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग video के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय Shri Krishna. Thanks for watching this my video. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।